सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आपकी जिन्दगी में असली प्रॉबलम क्या है आप अपने किस तरह के थौड्स, कॉंशेस और अनकॉंशेस एटिट्यूट को बदलना चाते हैं जैसे आपकी जिन्दगी और बागी लोगों की जिन्दगी प्रभावित हो रही है recognition का मतलब है आपको हर दिन life review यानि अपनी जिन्दगी की समिक्षा करनी होती है notice करना होता है कि आप क्या हैं और मरने से पहले आप क्या करना चाते हैं जब आप consciously aware होते हैं, जब आप एकदम चुप चाप शान्ती से रिलेक्स होकर बैठते हैं और अपनी personality पर ध्यान देते हैं, तभी आप अपनी जिन्दिकी में एक बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं. Begin your own life review, अपनी पुरानी personality को समझने और उसे बदलने के लिए आपको कुछ सवालों के जवाब देने होंगे, कुछ समय निकाल कर आपको इन सवालों के जवाब खुछ से पूछने हैं और उसके जवाब एक नूटबूक में लिखने हैं. What kind of person have I been? मैं किस तरह का व्यक्ती रहा हूँ? What type of person do I present to the world? मैं किस तरह की व्यक्ती को दुनिया के सामने पेश करता हूँ? What kind of person am I really like inside? मैं अंदर से किस तरह का इंसान हूँ? Is there any feeling that I experience even struggling with over and over again every day? क्या ऐसी कोई भावना है जिससे मैं हर रोज बार-बार संगर्श करने का अनभव करता हूँ? How would my closest friends and family describe me? मेरे सबसे करीबी दोस्त और परिवार मेरा वर्णन कैसे करेंगे? Is there something about myself that I hide from others? क्या मेरे बारे में कुछ ऐसा है जो मैं दुसरों से चुपाता हूँ? What part of my personality do I need to work on improving? मुझे अपने व्यक्तित्व के किस हिस्से में सुधार लाने के लिए काम करने की आवेशकता है What is one thing I want to change about myself? मैं अपने बारे में एक चीच क्या बदलना चाहता हूँ? Choose an emotion to unmemorize अब आपको अपनी कोई afflictive emotional states यानि पीडिद भावनात्मा के स्थिती और limiting states of mind यानि मन की सीमित स्थिती या कोई ऐसी habit जिसे आप चुटकारा पाना चाहते हैं उसका चुनाव करना होगा क्योंकि ऐसी self-limiting emotions आपके automatic unconscious attitude का निर्मान करते हैं जो आपके limiting beliefs को बनाते हैं जो आपके personal perceptions यानि आपकी व्यक्ति का धरनाय बनती हैं नीचे दिये गया survival emotions में से आपको किसी भी एक emotion को चुनना है जिसे आप अपने दिमाग से भूलाना चाहते हैं author आपको recommend करते हैं कि आप उस emotion को अपनी notebook में लिखें क्योंकि उस emotion पर आपको आगे के steps में काम करना है हो सकता है आपका emotion नीचे दिये गया list में ना हो survival emotions के कुछ examples इस प्रकार है ज्यादा तर लोग कहेंगे क्या मैं एक से ज्यादा emotion चुन सकता हूँ लेकिन शुरुवात में important ये है कि एक बार में आपके वल किसी एक emotion पर काम करें क्योंकि ये सारे emotions एक दुसरे के साथ neurologically और chemically linked है for example क्या आपने कभी notice किया है कि जब आप गुसा होते हैं तब आप frustrated रहते हैं जब आप frustrated होते हैं तब आप जलन महसुस करते हैं जब आप जलन महसुस करते हैं तब आप दूसरों को judge करते हैं जब आप दूसरों को judge करते हैं तब आप insecure feel करते हैं जब आप insecure feel करते हैं तब आप selfish हो जाते हैं तो ये सारे emotions बिल्कुल एक ही तरह के survival chemicals के द्वारा बनते हैं उसी तरह से अच्छा महसुस कराने वाले emotions काम करते हैं जब आप बहुत खुश होते हैं तब आप प्यार महसुस करते हैं जब आप प्यार महसुस करते हैं तब आप आजाद महसुस करते हैं जब आप आजाद महईसुस करते हैं तब आप इंस्पाइर होते हैं जब आप क्रियेटीव बनते हैं तब आप एडवेंचरेस होते हैं और इसी तरह से ये सारी feelings अलगपल से बनती हैं अगर हम किवल गुस्था का example लेकर चले तो अगर आप अपनी दिमाग से हमेशा कले गुस्ता बुला देते हैं तो आप कम frustrated होते हैं दुसरों से कम जलन महसूस करते हैं दुसरों को कम judge करते हैं और इसी तरह से एक के बादे आप इन सारे survival emotions को बुलाते जाते हैं इसमें सबसे अच्छी बात ये है कि आप अपनी body को unconsciously automatic तरिके से काम ना करने का हुक्म दे रहे हैं और जब आप ऐसा करते हैं तब आपकी body आपके दिमाग के control में होती है और आप जितनी चाहे उतनी negative emotions को अपनी मर्जी से बदलते हैं और अपनी personality में बदलाव लाते हैं observe how the unwanted emotion feels in your body अब आपको आखे बंद करके उस emotion को feel करते हुए सोचना है कि आप कैसा मैसूस कर रहे हैं अगर आप खुद को उस emotion से उबरता हुआ देख पा रहे हैं तब आपको ध्यान देना है कि आप अपनी body में कैसा मैसूस कर रहे हैं क्या आप अपनी body में गरम, चेटचिडा, कमजोर, उखड़ा हुआ या तंग महसुस कर रहे हैं आपको अपनी दिमाग से अपनी पूरी बॉड़ी को स्कैन करना है और नोटिस करना है कि आप अपनी बॉड़ी के किस एरिया में उस इमोशन को महसुस कर रहे हैं अगर आप अपनी बॉड़ी में कुछ भी महसुस नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं आपको याद रखना है कि आपको खुद में क्या बदलाव लाना है क्योंकि आपकी अप्जर्वेशन ही उस इमोशन को धिरे-दिरे करके बदल सकती है अब आपको अपनी बॉड़ी की वर्तमान इस सिती के प्रती फैमलेर होना है क्या आपकी सासे बदल रही हैं क्या आप इमपेशन महसुस कर रहे हैं क्या आप शारेरिक रूप से दरत में हैं और यदि ऐसा है तो अगर उस दरत में कोई भावना होती तो वो क्या होती बस ध्यान दें कि इस समय शारेरिक रूप से क्या हो रहा है और इससे भागने की कोशिश न करें उसके साथ रहें एक इतरह का इमोशन बहुत सारी फीलिंग्स को जनम दिता है तो आपको उन सारी भावनाओं और शारेरिक सब्वेदनाओं के बारे में जानना होगा जो आपकी उस भावना को जनम दिता है जिसे अब आप याद नहीं करना चाहते अपने आपको किसी भी चीज या किसी से विशलित होए बिना उस भावना को महसूस करने दे कुछ भी मत करें या फिर उसे दूर करने की कोशिश करें आपने अपने जीवन में जो कुछ भी किया है आपने हमेशा उस भावने से दूर भागा है आपने उसे दूर करने की कोशिश के लिए अपने बाहर की हर चीज का इस्तेमाल किया है उस emotion को अपने वरतमान में महसुस करें और उसे अपनी body में energy के रूप में महसुस करें Define the state of mind associated with the emotion इसके बाद अपने आपसे ये सरल प्रशन पूछें जब मैं ऐसा महसुस करता हूँ तो मैं कैसा सोचता हूँ मान लीजे कि आप अपने personality traits यानि व्यक्तित्वे लक्षडों में से एक के रूप में क्रोध को बदलना चाते हैं अपने आपसे पूछें मेरा कैसा attitude होता है जब मुझे गुस्सा आता है इसका उत्तर controlling यानि नियंतरित या hateful यानि greenness बद हो सकता है या ये self importance हो सकता है उसी तरह यदि आप डर को दूर करना चाते हैं तो आपको देखना है कि उस वक्त आपकी कैसी state of mind है आपको अभीबूत, चिंतित, हताश, पीडित, ओदास, आलसी, नाराज या जरुरतमन महसूस हो सकता है अब जब आप ऐसा महसूस करें, तब आपको aware होना है यानि अपनी सोच को याद रखना है जब आप उस emotion को महसूस करते हैं, जिसे आप बदलना चाते हैं तब आपको अपनी state of mind यानि जैसा आप सोचते हैं, आपको उसके प्रती aware होना है नीचे दी गई लिस्ट में से आप चुन सकते हैं, या जो लिस्ट में नहीं है, आप उसे जोड भी सकते हैं Limiting states of mind के कुछ examples इस प्रकार है प्रतिसपर्दी, कमी, नियंतरण, शिकायत, अभिमानी, शर्मीले, डरपोक, दोज देना, नाटकिय, उलजन में, पहचान की जरुरत, विशलित, अंडर ओवर कॉन्फिडेंट, जरुरत मंद, आलसी, हताश, बैमान, समवेधनशिल, असमवेधनशिल आपके ज़्यादतर वेवार, पसंद और कर्म, इस भावना के समान है, इसलिए आप नियमी तरिके से वैसा ही सोचते हैं, और काम करते हैं, और आपके लिए कोई नया भविश्य नहीं हो सकता, आप हमेशा उसी पास्ट में रहते हैं, आपका काम है बिना कुछ किये उस emotional attitude क साथ रहना और उसे observe करना, आपने अभी अभी एक unwanted emotion और उसकी state of mind के पहचान की है, जिसे आप बुलाना चाहते हैं, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लैक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, all the best for your success, मैं हमेशा आपको इसी तरह inspire करता रहूंगा